दोस्तों नमस्कार और स्वागत है एक और वीडियो में। दोस्तों कल मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था और उसमें मैंने आपको एक अपडेट दिया था कि जो लेटेस्ट CITES की जो अपेंडिक्स जो लिस्ट आई है, जिसमें जो species की लिस्ट आई है दोस्तों, उसमें से फिशर ग्रुप्स की जो बर्ड है वो गायब है, पर्सनाटा के भी गायब है। इसके बाद आप लोगों के कई रिएक्शन आए, कई लोगों ने जो है कई तरह के रेस्पॉन्स दिए। उसके बाद थोड़ी देर बाद दोस्तों मुझे कुछ दोस्तों ने जो है लिस्ट अपने में डाउनलोड करके जब लिस्ट चेक किया तो उन्होंने मुझे अपडेट किया कि उसमें जो है कई और ऐसे इंपॉर्टेंट species है जो भी जो कि गायब है, उसमें नहीं दिखा रही है। जैसे कि उसमें आपके सन कॉन्यूर्स जो है अपेंडिक्स टू में आते हैं, सन कॉन्यूर्स गायब थे। उसके बाद से उसमें से दोस्तों जो लॉरीकिट्स है, लॉरीकिट्स गायब थी, उसमें रोजिलास गायब थे दोस्तों। तो जब लोगों ने बताया कि उसमें ऐसे जो है दो तीन species जो कुछ दिनों पहले मैंने चेक किया था तो जो अपेंडिक्स टू में दिखा रहा था वो अचानक से इस लिस्ट अपडेटेड लिस्ट से गायब है। तो इसके बाद दोस्तों मुझे थोड़ा बहुत डाउट हुआ, तो फिर मैंने जो इनका जो अपडेट एक डेटाबेस जो ऑनलाइन रहता है CITES का, उसमें चेक किया। तो उसमें जब मैंने दोस्तों चेक किया तो उस डेटाबेस में आज की डेट में भी जो है फिशर ग्रुप्स जो है अपेंडिक्स टू में दिखा रहा है। उसके बाद से जो सन कॉन्यूर्स है वो भी अपेंडिक्स टू में दिखा रहा है, रोजिलास भी अपेंडिक्स टू में है, लॉरीकिट्स भी अपेंडिक्स टू में है। लेकिन जो पीडीएफ फाइल जो है हमने इसके साइट से डाउनलोड की थी उसमें नहीं दिखा रहा था दोस्तों। तो ये थोड़ा बहुत कंफ्यूजन था और इसी के चलते जो पीडीएफ है उसी के बेसिस पे मैंने आपसे बता दिया था कि क्योंकि वो उसमें अपेंडिक्स टू से हटा दिए गए हैं तो आपको Registration करने की ज़रूरत नहीं है। बट क्योंकि जब ऑनलाइन डेटाबेस में मैंने इसको चेक किया दोस्तों, तो ऑनलाइन डेटाबेस में ये अभी भी अपेंडिक्स टू में है। तो फिर मैंने कुछ जो इस फील्ड में जो नॉलेज रखते हैं और जो इसको रेगुलर मॉनिटर करते हैं उनके साथ आज एक छोटा सा डिस्कशन रखा था। उसके बाद दोस्तों जब हम लोगों ने देखा, काफ़ी देर तक उसमें देखा ढूंढा, तो उसमें एक चीज़ जो है दोस्तों हम लोगों को जो है अपेंडिक्स टू में देखने को मिला, जो पहले जो पुराने लिस्ट में हर एक species के जो जैसे लॉरीकिट्स हो गए, सन कॉन्यूर्स थे, इन सबको इंडिविजुअली जो है दोस्तों अपेंडिक्स टू में रखा गया था। इनका जो साइंटिफिक नेम है इंडिविजुअली उसको मेंशन करके रखा गया था। बट दोस्तों जो अपडेटेड है, जो अपडेटेड जो इनकी CITES की लिस्ट है दोस्तों, इसमें से इनका इंडिविजुअली हटा के उन्होंने पूरे फैमिली का नेम इसमें इंक्लूड कर दिया है दोस्तों। अब आप सोच रहे होंगे फैमिली का नेम क्या है, तो दोस्तों देखिए जो सिटासी फॉर्म्स करके है, स्पेलिंग मैं आपको बता दे रहा हूँ, P S I T T A C I F O R M. ये जो सिटासी फॉर्म्स जो फैमिली है दोस्तों, इसमें अराउंड 350 प्लस जो है पैरेट्स की species इंक्लूडेड है। इसमें आपकी बजरिगास है, रोजिलास है, कॉन्यूर्स है, लॉरिकिट्स है, अमेजॉन्स है, लवबर्ड्स है, उसके बाद मकाओस है, पैरोलेट्स जो है वो भी इसी ग्रुप में, जो इसी फैमिली के अंडर में बिलोंग करते हैं दोस्तों। तो इस बार जो है CITES की जो अपडेटेड लिस्ट आई है उसमें से उन्होंने इंडिविजुअल हटा दिया। इंडिविजुअल हटाकर सीधे अपेंडिक्स टू में दोस्तों उन्होंने पूरी फैमिली में जितने भी species आते हैं उसको अपेंडिक्स टू में डाल दिया है।
उसके बाद जो कुछ उस जो अपेंडिक्स टू में कुछ species जो आते हैं, जो एक्सेप्शन है, उसको उन्होंने ब्रैकेट में आप जैसे कि अगर आप वो लिस्ट चेक करेंगे तो उसमें दे दिया है दोस्तों कि except the species included in appendix one. अब अपेंडिक्स वन में कौन से आते हैं दोस्तों, तो अपेंडिक्स वन में जैसे कॉकटूस है ये अपेंडिक्स वन में आ जाते हैं, उसी तरह मकाउस जो है, मकाउस भी जो है अपेंडिक्स वन में आ जाते हैं। तो इनको एक्सक्लूड करके बाकी जितने 350 प्लस है पैरेट्स की species है, इनकी पूरी फैमिली को ही इन्होंने एक फैमिली नेम को ही इन्होंने डाल दिया, इंडिविजुअली इन्होंने नहीं डाला है। तो इसीलिए दोस्तों आप लोग भी कंफ्यूज मत होइएगा कि आप साइंटिफिक नेम से सर्च करेंगे लिस्ट में तो नहीं मिलेगा। तो ये नहीं कि जो क्योंकि आपने सर्च किया उसमें नहीं मिला तो उसको रजिस्टर नहीं करना है दोस्तों। उसका जो है फैमिली नेम भी एक बार आप जो है फैमिली नेम से भी सर्च कर लीजिए, क्या पता वो फैमिली नेम पूरी उस जो फैमिली है उसको इंक्लूड किया गया हो अपेंडिक्स CITES की लिस्ट में, तो ये भी हो सकता है दोस्तों। और जिनको एक्सक्लूड किया गया है उनमें जो है दोस्तों अभी भी वही है, जो पीच फेस रोजी लवबर्ड्स है उनको, उसके बाद से जो कॉकटूल्स है उनको एक्सक्लूड किया गया है अभी भी, वो एक्सेप्शन इसमें इंक्लूडेड है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए, जो भी आप लोगों के पास exotic pets है सारे, मैं तो आप आपसे यही एडवाइस करूंगा दोस्तों कि ज़्यादा कन्फ्यूजन मत पालिएगा, जितने भी आपके पास exotic pets है सबका Registration करा दीजिए, क्योंकि जितने लोगों के जो अगर रिजेक्ट भी हुए हैं फिशरीज़ के, तो मुझे लग रहा है इसी कन्फ्यूजन में, क्योंकि जो अथॉरिटीज़ है वो भी जो है लिस्ट डाउनलोड किए होंगे और डाउनलोडेड लिस्ट में उसका साइंटिफिक नेम सर्च किए होंगे और वो साइंटिफिक नेम क्योंकि उसमें है नहीं, इसीलिए उन्होंने भी रिजेक्ट कर दिया और रिजेक्शन के साथ ये रीज़न भी डाल दिया है कि अपेंडिक्स वन, टू या थ्री में CITES की इंक्लूडेड नहीं है। बट दोस्तों देखिए, ये कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन के चलते हुआ है। बट आज भी दोस्तों जो आ, जो लव birds है, जो रिंग वैरायटी की लव birds है या जो पर्सनेटा ग्रुप की लव birds है, वो अभी भी अपेंडिक्स टू में ही इंक्लूडेड है। हाँ, जो लिस्ट में देखेंगे लिस्ट में नहीं मिलेगी, बट अगर उनकी फैमिली नेम से आप सर्च करेंगे तो वो जो फैमिली से बिलोंग करती है वो अभी भी अपेंडिक्स टू में है। और अगर आप ऑनलाइन डेटाबेस जो है CITES का उसमें चेक करेंगे तो उसमें आपको अभी भी जो है फिशर ग्रुप के जो लव birds हैं वो और पर्सनेटा ग्रुप के जो है वो अपेंडिक्स टू में ही शो करेगा। होप दोस्तों जो आप लोगों के कन्फ्यूजन थे वो दूर हो गए दोस्तों। और अगर इससे रिलेटेड अगर कोई भी कन्फ्यूजन हो दोस्तों तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। और मैं तो आपसे दोस्तों यही एडवाइस करूंगा कि अगर आप, आपके पास कोई भी एग्जॉटिक बर्ड है तो Registration आप उसका करा ही लीजिए। ये होगा कि अगर वो नहीं होगा तो रिजेक्ट कर देंगे अथॉरिटीज, अगर होगा तो उस आपका Registration अप्रूव हो जाएगा। रिजेक्ट कर देंगे या अप्रूव करेंगे, आपके पास एक लीगल डॉक्यूमेंट होगा कि हाँ आपके पास जो पेट है वो लीगल है और advisory के कंप्लायंस में आपने जो इसका Registration कराया है। ये आपके लिए आगे चल के बेनिफिशियल ही होगा दोस्तों, इससे आपका कोई नुकसान नहीं है। Thank you.